Welcome guys on my YouTube channel universal thing. दोस्तों आज हम जानेंगे कि एक HUB MOTOR और एक GEAR MOTOR में क्या अंतर होता है। आपने सभी ने सुना होगा कि यदि आप एक साइकिल बनाते हैं या कुछ भी प्रोजेक्ट बनाते हैं तो दो मोटर का नाम आता है, एक HUB MOTOR और एक GEAR MOTOR। तो दोस्तों हम दोनों के बारे में जानेंगे कौन सी अच्छी है, कौन सा क्या वर्क करती है, हमें कौन सी लेनी चाहिए, तो ये सभी जानकारी लेंगे। उसकी स्पीड क्या है, उसका लोड कैपेसिटी क्या है, वो सभी जानकारी दूँगा। तो दोस्तों चलते हैं अपनी वीडियो पे। आप सामने देख सकते हैं दो हम पे मोटर रखी है ना। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूँ, ये वाली तो HUB MOTOR है और ये गियर वाली मोटर है, ठीक है। इसे HUB MOTOR इसलिए कहते हैं दोस्तों क्योंकि सिर्फ इसमें एक ही चक्का होता है, इसमें एक ही पैनल होता है। लेकिन दोस्तों इसमें GEAR MOTOR है, है ना, तो यहाँ पे गियर इसमें लगा हुआ है, इसलिए दोस्तों इसे GEAR MOTOR कहते हैं, ठीक है। मेरे पास दोनों ही वेंडियो कंपनी की मोटर है, ये वाली भी वेंडियो है, है ना, और ये वाली भी वेंडियो है। अब हमें बहुत सारे दिक्कत फेस करनी पड़ती है जब भी हम प्रोजेक्ट बनाते हैं कि हम कौन सी ले, कौन सी बेहतर है, ठीक है। तो आज हम इसी चीज़ का सॉल्यूशन देखेंगे कि हमें HUB MOTOR और GEAR MOTOR में से कौन सी बेहतर मोटर है, होने वाली है, है ना। ये दोस्तों 36 वोल्ट की है और ये 24 वोल्ट की है। हालाँकि इस चीज़ को तो छोड़ दीजिए कौन सी कितने वोल्ट की है, बस हम बात करेंगे कि कौन सी अच्छी है, हमें कौन सी लेनी चाहिए, ठीक है। तो मैं एक चीज़ पकड़ता हूँ, साइकिल। हम साइकिल बनाने के लिए HUB MOTOR और हम GEAR MOTOR को यूज़ में लेते हैं, ठीक है। हम बात करते हैं HUB MOTOR की, ठीक है। दोस्तों HUB MOTOR जो है ये साइकिल के बीच में लगती है, है ना। जो साइकिल का रिम होता है उसके बीच में लग जाती है और फिर हम इसे माउंट करते हैं, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये 36 वोल्ट की है, 350 वाट की है। आप इस पे दो बंदे आराम से बैठा के ले जा सकते हैं। जो इसकी स्पीड है वो 30 से 35 किलोमीटर प्रति आवर है और ये 38 किलोमीटर प्रति आवर की स्पीड से भी दौड़ सकती है। इसमें कोई चैन वगैरह नहीं लगती, अगर चैन लगती है तो वो साइकिल की फ्लाईव्हील पे लगती है और इस पे चढ़ती है ना। इसमें कोई ऐसा सिस्टम नहीं है कि जैसे GEAR MOTOR में होता है, GEAR MOTOR में एक चैन अलग से लगती है जो उसके फ्लाईव्हील से अटैच होती है, है ना। अब HUB MOTOR की जो इस पावर है वो HUB MOTOR की पावर GEAR MOTOR की पावर से थोड़ी सी कम है, लेकिन HUB MOTOR महँगी है। आप कहोगे जब HUB MOTOR महँगी है तो HUB MOTOR की स्पीड ज़्यादा होनी चाहिए। देखो स्पीड तो ज़्यादा है, लेकिन जो पावर होती है ना एक, वो टॉर्क जो है वो आपको GEAR MOTOR वाली किट में मिलेगा, है ना। GEAR MOTOR किट की बात करते हैं दोस्तों। जो GEAR MOTOR किट है, जो GEAR MOTOR है हमारी, ये भी बहुत ही पावरफुल मोटर है, है ना, बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। ये आप, मैंने साइकिल पे ट्राई किया था, ये 3 से 4 बंदे को, 4 बंदे भी बैठा के दोस्तों खींच लेगी, इतना ये पावर रखती है GEAR MOTOR, है ना। और GEAR MOTOR की बस एक थोड़ी सी कमी ये है, जो इसकी स्पीड है ना दोस्तों, वो थोड़ी सी कम है, है ना। 25-30 की इसकी स्पीड है और जो इसका पावर है थोड़ी सी पावर ज़्यादा लेती है ना, बैटरी थोड़ी सी खपत ज़्यादा है, लेकिन HUB MOTOR की खपत इतनी नहीं है। HUB MOTOR बहुत ही अच्छी स्पीड पे भगती है और HUB MOTOR को लगाना भी बहुत ही आसान है। वहीं GEAR MOTOR को लगाना थोड़ा सा हार्ड है है ना, और इसकी चैन भी कई बार हमें देखने को मिलती है कि उतर जाती है, तो उससे थोड़ा सा इसकी जो मैकेनिज्म है उसमें थोड़ा सा दिक्कत आती है। लेकिन HUB MOTOR में ऐसी कोई दिक्कत फेस करने की आपको ज़रूरत नहीं है। HUB MOTOR लगाइए, देखो HUB MOTOR जेन्युइन चीज़ है, है ना। HUB MOTOR आप साइकिल के बीच में लगाइए, इसमें इसमें ही आपको तिल्ली लग जाएगी। या आप देखो तिल्ली का इसमें साइज दे रखा है, स्पोक का साइज दे रखा है, छत्तीस स्पोक इसमें लग जाएंगे। ये वाली HUB MOTOR किसी भी साइकिल में लग जाएगी, ये भी किसी भी साइकिल में लग जाएगी, है ना। मैंने अपनी वीडियो में बता रखा है किसी भी साइकिल में। लेकिन मैं कहूँगा जो छोटे बच्चे हैं या जो स्टार्ट कर रहे हैं, है ना, वो भाई HUB MOTOR ही प्रीफर करे। मेरी माने तो दोस्तों HUB MOTOR प्रीफर करने में आपको फ़ायदा ये होगा, ये एक अलग ही इनोसेंट लुक देता है ना, एक अलग ही फीलिंग हमें देती है कि भाई हम HUB MOTOR से चल रहे हैं। और HUB MOTOR से दोस्तों यदि आप चलोगे ना, HUB MOTOR से मैं ईमानदारी से बता रहा हूँ, HUB MOTOR से अगर आप ड्राइव करोगे, पहले GEAR MOTOR से क्या है और फिर HUB MOTOR से करोगे, तो भाई HUB MOTOR का एक अलग ही अपना मतलब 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 क्या ही बताऊँ, HUB MOTOR का एक अलग ही स्वाद है भाई। HUB MOTOR जिसने चला लिया ना वो भाई GEAR MOTOR को तो प्रीफर कर ही नहीं सकता। लेकिन अगर कोई पहाड़ी इलाके में है, जैसे हरिद्वार है, ऋषिकेश है, कोई आ, मतलब रेंज वाला एरिया है, कोई पहाड़ी वाला एरिया है, वहाँ पे GEAR MOTOR बहुत अच्छा वर्क करती है, क्योंकि इसमें गियर है, ये लोड नहीं मानती है ना। देख लो ये चैन यहीं फिट हो जाती है और ये फ्लाई व्हील से अटैच होके, देखो ये तो सिर्फ मोटर है, लेकिन यहाँ पे इसके GEAR MOTOR लगा रखा है, तो ये काफ़ी पावरफुल होती है। ये साइकिल के साइड में लगती है दोस्तों, है ना। मैं बता दूंगा इस पर स्क्रीन पे थंबनेल लगा दूंगा कैसे लगती है। ये साइकिल के साइड में लगती है और ये साइकिल के बीच में लगती है। आप देख सकते हैं मेरी वीडियो में 350 वोट की है, ये 250 वोट की है। जो इसका स्पीड है वो ज़्यादा नहीं है, मतलब ऐसी है, इसका 3000 आरपीएम की स्पीड है, 3000 नहीं होगा, कम ही होगा, लेकिन इसका दोस्तों 5000 आरपीएम तक स्पीड जाएगा। और दोनों काफ़ी अच्छी मोटर है, लेकिन मैं प्रीफर करूँगा आप HUB MOTOR ले। यदि आप HUB MOTOR हमसे लेना चाहते हैं, HUB MOTOR के साथ सभी किट मिलेगी, तो वो पूरी किट कॉम्बो किट का सेट जो है वो सोलह हज़ार रुपये का है, और इसका कॉम्बो किट का सेट ग्यारह हज़ार रुपये का है, जिसमें battery, charger, kit, clutch, brake, race, controller, mounting plate, flywheel सब चीज़ मिलेगी। ऐसे ही इसमें है, इसमें भी सभी चीज़ आपको मिलेगी, है ना। तो दोस्तों यदि आपको चाहिए तो मेरे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। मेरा नंबर है nine eight nine seven double two four eight two five. दोबारा नोट कीजिए, nine eight nine seven double two four eight two five. ये दोस्तों हमारा नंबर है, आप इस पर आके पूछ सकते हैं कि आ, कौन सी लेनी चाहिए। लेकिन लास्ट में मैं एक स्पष्टीकरण देता हूँ, यदि कोई वास्तव में ही इंजीनियर है कि वो सब चीज़ चला सकता है तो वो GEAR MOTOR ले लो, उसे दिक्कत नहीं होगी। लेकिन भाई HUB MOTOR बढ़िया है, ठीक है। मैं इस वीडियो में कंक्लूजन दे रहा हूँ, जो मेरा मानना है वो HUB MOTOR बहुत अच्छी है, HUB MOTOR बहुत ही बेस्ट है, बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है, ठीक है। तो मैं अगर मुझे चुनना हो तो भाई मैं HUB MOTOR को चुनूंगा, ठीक है। तो HUB MOTOR is the best motor of अदर्स मोटर। ओके दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। यदि वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना ना भूले। आपके साथ आपको भाई आशीष कुमार, धन्यवाद।